लो स्टुडेंट्स आप सभी कर सोगत है मारे इस यूडियूब चैनल पर आज हम लोग बात करने आ ले हैं मिसन मैथोमेटिक्स क्लास 9 की जो कारपत्री का है दो चरवाली रेखांकिक समीकरणों के हल के बारे में जो आती है आई है दिनाक 3823 की इसके बारे में बात करेंगे देखें दो चरवाली रेखांकिक समीकरणों के आपको पता है एक जो है समान समीकरण क्या होता है AX प्लस BY प्लस C बराबर 0 होता है आपको पता है आलेखिक हल अगर देखें तो समानतल सीधी रेखा में हमेशा होगा और अगर हम बीज गड़ित हल देखें तो इसमें बहुत सारे हल हमें देखने को मिल जाते हैं आप देखोगे जैसा यहाँ पर यह क्या है यह रिखांकिक हल है एक मतलब ग्राफ पर हल दिखाये गया है तो ग्राफिकल हल में हमेशा यह एक स्ट्रेट लाइन में ही फॉर्म होते हैं और आप या रखेगा अगर हम यहाँ पर आएं इसके अलजेबरिक सॉल्यूशन को तो मान लोगा रएक एक एक एक्योशन है आपके पास इस प्लस y bराबर 5 यह दो चर्वारी रिखांकिक के एक क्या है एक रिखांकिक समी करन है मान लो x बराबर आप यहाँ पर 0 ले लोगे तो y बराबर कितना आ जाएगा भाई इस equation में जयसे ही put करोगे जी तो Y बराबर 5 आ जाएगा अगर आप यहां पर मान लो क्या है X बराबर 2 ले लोगे तो जैसे ही equation में 2 put करोगे तो Y बराबर हमारा कितना आ जाएगा 3 आ जाएगा तो 2,3 बन जाएगा इस इह तरीके से X बराबर आप 6 ले लो तो x बराबर 6 लेते हैं आपका y बराबर कितना आजाएगा माइनस का बना जाएगा तो ये क्या हो जाएंगे सम्मी करण के हल हो जाएंगे इनकों क्या करते हैं फिर graph पे दिखा देते हैं और एक straight line का formation कर देते हैं तो चलो करते हैं अगली question का solution देखो इसमें कहा गया है सोयम प्रैास कीजिए इसमें कहा गया है कि दिये जाच कीजिए क्या x बराबर 2, y बराबर माइनस का 2, 3 x y 3 x माइनस 2 y बराबर 10 का हल होगा या फिर नहीं होगा तो देखो इसको बहुती सा धारान तरीके से हम कर सकते हैं ठीक है तो करते हैं चलो हमसे का गया है हमसे का गया है 3x minus 2y बराबर 10 3 into 2 minus 2 into minus का 2 बराबर 10 यहां हो जाएगा 6 6 plus 4 बराबर 10 और 10 बराबर 10 क्या हो जाएगा इसका उत्तर हो जाएगा देखिए अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर लिजेए चैनल का सस्काइब कर लिजेगा और यहां रखेगा यह 10 is equal to 10 आ रहा है इसलिए यह हल है ठीक है तो वीडियो को लाइक से यह सस्काइब कमेंट करना मत बूलिएगा मिलते हैं आप सभी से नेक्स्ट वीडियो में के बाई